हमारे यूपी में गिन चुनकर दो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम है और क्रिकेट प्रेमियों की संख्या इससे कहीं ज्यादा है। ऐसे में स्टेडियम की बड़ी मांग थी। Ghaziabad में करीब 7 साल से प्रस्तावित अंतर्राष्ट्रीय स्तर के क्रिकेट स्टेडियम में भी बड़ी अड़चन थी। अब हाल ही की बात है, देवरिया से BJP विधायक शलभमणि त्रिपाठी ने क्रिकेट खिलाड़ियों से मुलाकात पर एक ट्वीट किया तो पूर्व क्रिकेटर सुरेश रैना ने इसके रिप्लाई में लिखा, Ghaziabad कब होगा सर, मेक सेंस। इस पर शलभमणि त्रिपाठी ने कहा, आपने कहा है तो पुरजोर प्रयास होगा, आप यूपी के गौरव हैं सुरेश रैना जी, बेस्ट विशेस। तो लीजिए, अब सारी अड़चनें दूर हो गई हैं और स्टेडियम की प्रस्तावित जमीन के ऊपर से होकर गुजर रही हाई टेंशन लाइन की शिफ्टिंग के लिए उत्तर प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन यानी कि यूपीसीए ने हामी भर दी है, जिस पर करीब 14 करोड़ रुपए खर्च होगा। जनवरी 2023 से स्टेडियम का निर्माण शुरू होगा और 2 साल में बनकर ये स्टेडियम तैयार हो जाएगा। अब अगर इस स्टेडियम की खासियत की बात की जाए तो ये स्टेडियम 32.5 एकड़ में से 22 एकड़ जमीन पर बनेगा। बाकी 10.5 एकड़ जमीन पर 5 स्टार होटल, हॉस्टल बनेंगे। फर्स्ट फेज में यहाँ दर्शकों की क्षमता 45,000 की होगी, बाद में ये बढ़कर 75,000 तक की जाएगी। स्टेडियम निर्माण पर करीब 400 करोड़ रुपए खर्च होंगे। केंद्रीय राज्य मंत्री एवं Ghaziabad के संसाधन जनरल वीके सिंह ने गुरुवार को ट्वीट करके बताया कि Ghaziabad के लोगों के लिए अच्छा समाचार। सालों से हम सबका एक सपना था कि यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय स्तर का क्रिकेट स्टेडियम हो। तमाम अड़चनों एवं अवरोधों के निवारण के उपरांत अब ये सपना साकार हो रहा है। जनवरी 2023 में इसका निर्माण शुरू होगा और 2 साल में पूर्ण होगा। उत्तर प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन ने अपने पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम पर साल 2015 में काम करना शुरू किया। Ghaziabad के राजनगर एक्सटेंशन इलाके में इसके लिए 32.5 एकड़ जमीन तलाश ली गई है। 28 जुलाई 2019 को लखनऊ की इन्वेस्टर समिट में गृह मंत्री अमित शाह और सीएम योगी आदित्यनाथ ने इसका भूमि पूजन भी किया था। हालांकि बाद में बिजली लाइन की समस्या आ गई। प्रस्तावित स्टेडियम की जमीन के ऊपर से हाई टेंशन बिजली लाइन गुजर रही है। इसकी शिफ्टिंग पर करीब 14 करोड़ रुपए खर्च होने हैं। यूपी पावर कॉरपोरेशन चाहता है कि ये पैसा यूपीसीए खर्च करे और अब जाकर यूपीसीए ने इस पर सहमति दी है। स्टेडियम बनने से क्या फायदा होगा, आइए जानते हैं। सबसे पहले खिलाड़ियों को अपनी प्रतिभा दिखाने का मौका मिलेगा। ज्यादा से ज्यादा match हमारे उत्तर प्रदेश में हो सकेंगे और match होंगे तो राजस्व भी बढ़ेगा। अब बताते हैं यूपी में कितने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम हैं। उत्तर प्रदेश में 2 अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम हैं, एक कानपुर की ग्रीन पार्क स्टेडियम और दूसरा लखनऊ का अटल बिहारी वाजपेयी स्टेडियम। इसके अलावा और भी कई स्टेडियम हैं पर वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर के नहीं हैं। आज की हमारी इस वीडियो में बस इतना ही, पर आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल ना भूलें।